अमरीकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के आदेश पर Iran के टॉप कमांडर Qasem Soleimani को मार दिया गया। इस आदेश का असर कई चीज़ों पर पड़ सकता है। उनमें से एक है जिहादियों के खिलाफ अधूरी लड़ाई। सुलेमानी के मारे जाने के तुरंत बाद अमेरिका के नेतृत्व वाली गठबंधन सेना ने इराक में Islamic State के खिलाफ अपना अभियान रोक दिया। अमेरिका और उनके सहयोगी देशों का ये कहना था कि अब उनकी प्राथमिकता अपनी सुरक्षा है। अगर सैनिक दृष्टि से देखें तो शायद उनके पास कोई विकल्प भी नहीं है। सुलेमानी की मौत के बाद इराक में मौजूद अमरीकी और अन्य पश्चिमी देशों के सैनिक निशाने पर आ गए हैं। लेकिन इस स्थिति का फ़ायदा Islamic State को भी है, जो अपने प्रमुख अबू बकर अल बगदादी की मौत के बाद लगे झटके से उबरने की कोशिश कर रहा है। Islamic State के लिए ये और भी अच्छी खबर है कि इराकी संसद ने अमरीकी सैनिकों को अपने देश से चले जाने को लेकर एक प्रस्ताव भी पास किया है। इराक में जब अलकायदा सिमट गया तो उसकी आधारशिला पर Islamic State ने अपनी इमारत खड़ी की। वर्ष 2016 और 2017 में इराक और सीरिया में आईएस के नियंत्रण वाले इलाके में एक बड़ा सैनिक अभियान शुरू हुआ था। इस अभियान में आईएस के कई लड़ाके मारे गए और कई पकड़े गए, लेकिन आईएस खत्म नहीं हुआ। आईएस अभी भी इराक और सीरिया के कई इलाकों में सक्रिय है। वे छिप छिप कर हमला करते हैं, पैसों की उगाही करते हैं और लोगों की हत्या भी करते हैं। इराक में अमरीकी और अन्य पश्चिमी देशों से प्रशिक्षण पाए सैनिक और पुलिसकर्मी हैं, जो आईएस के खिलाफ जंग में शामिल हैं। सुलेमानी की मौत के बाद अमेरिका ने न सिर्फ़ अपना अभियान रोक दिया है, बल्कि प्रशिक्षण भी देना बंद कर दिया है। अमेरिका के साथ साथ डेनमार्क और जर्मनी ने भी अपना अभियान रोक दिया है। आईएस के खिलाफ अभियान में इराकी सैनिक सबसे ज़्यादा खतरा मोल लेते हैं। तथाकथित Islamic State के लड़ाकों के पास जश्न मनाने की वजह कुछ और ही थी। ट्रंप का Qasem Soleimani को मारने का फैसला आईएस के लिए उनके एक दुश्मन द्वारा दूसरे दुश्मन की हत्या करने का मामला था। ये उनके लिए गिफ्ट था। साल 2014 इन जिहादियों ने देश के दूसरे सबसे बड़े शहर मोसुल समेत इराक के एक बड़े हिस्से पर कब्जा कर लिया था। इसके बाद इराक के प्रमुख शिया धर्मगुरु अयातुल्लाह अली अल सिस्तानी ने आईएस के इन सुन्नी लड़ाकों के खिलाफ हथियार उठाने की अपील की। इस अपील के बाद हज़ारों शिया युवा आगे आए। सुलेमानी और उनकी कुद्स फोर्स ने उन्हें हथियार बंद करने में अहम भूमिका निभाई। ये नया गुट आईएस का कट्टर दुश्मन साबित हुआ। इन गुटों के कुछ ताकतवर नेता अब रसूखदार सियासतदान बन गए हैं। 2014 के बाद अमेरिका और इन गुटों का दुश्मन एक ही रहा है, लेकिन अब हालात बदलने वाले हैं। अब शिया गुट एक बार फिर 2003 में हमले के बाद अमरीकी सेना के खिलाफ हुए संघर्ष वाले हालात की ओर लौटेंगे।
उन दिनों इन शिया गुटों को सुलेमानी ने ट्रेनिंग दी और हथियार मुहैया करवाए। इन शिया लड़ाकों के हाथों कई अमरीकी सैनिकों की जान गई थी। पिछले हफ़्ते ट्रंप के सुलेमानी को मारने के आदेश के पीछे ये एक बड़ी वजह थी। साल 2018 में जब से डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान न्यूक्लियर डील से अपने हाथ पीछे खींचे हैं, दोनों देश जंग की राह पर निकलते दिख रहे हैं। सुलेमानी की मौत से पहले ये शिया गुट एक बार फिर अमरीकी सैनिकों को निशाने पर लेना शुरू कर रहे थे। दिसंबर में उत्तरी इराक में एक अमरीकी कॉन्ट्रैक्टर की हत्या हुई थी। इसके जवाब में अमेरिका ने हवाई हमले में कतैब हिजबुल्लाह नाम के एक संगठन के 25 लड़ाकों को मार दिया था। इसी गुट के नेता Abu Mahdi al Muhandis Baghdad airport पर सुलेमानी से मिला और उनकी कार में बैठ गया। इसी कार पर अमरीकी ड्रोन हमला हुआ और दोनों मारे गए। ये देखा गया है कि जिहादी चरमपंथी अस्थिरता, अराजकता और कमज़ोर पड़ चुके बटे हुए दुश्मनों का फ़ायदा उठाने में माहिर होते हैं। ऐसा पहले भी कई बार हो चुका है और इस बात की पूरी संभावना है कि भविष्य में ऐसा ही हो।